बात करने वाले हैं ADD-SHOP E-RETAIL Ltd के बारे में। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं, इस कंपनी ने अपना खुद का ऐप भी लॉन्च कर दिया है दोस्तों, और ये कंपनी रिटेलिंग बिजनेस में है और ऑनलाइन प्रोडक्ट्स बेचती है। मैंने इस पर एक बार पहले भी वीडियो बनाया था, मैं उसमें लेकिन आपको एक चीज़ नहीं बता पाया था, वो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। ये एक तो बहुत ही सस्ते में मिल रहा है शेयर, ठीक है, और बहुत ही छोटी कंपनी अभी जितनी छोटी ज़्यादा कंपनी होती है उसमें उतना ही ज़्यादा ग्रोथ का पोटेंशियल होता है। अगर आप ये चाहते हो कि शेयर मार्केट में आपको ज़्यादा पैसा बनाना है, मतलब आपको रिटर्न्स ज़्यादा चाहिए, तो आपको एक तो ऐसा शेयर ढूंढना पड़ेगा जो फंडामेंटली स्ट्रांग हो, उसका बिजनेस स्ट्रांग हो, इन फ्यूचर में ग्रोथ करने वाला हो, और ऐसा बिजनेस हो जो कभी बंद ना हो, ठीक है। तो ई रिटेल बिजनेस ऐसा है दोस्तों कि ऑनलाइन तो प्रोडक्ट बेचेगा बेचेगा आदमी, चाहे लॉकडाउन लग जाए तो ऑनलाइन डिलीवरी भी हो जाएगी उसकी, ठीक है। तो ऐसा प्रोडक्ट और ऊपर से प्रोडक्ट कैसे बेचता है ये कंपनी जो है, यहाँ पर आप देखोगे बेस्ट सेलर में भी इसके प्रोडक्ट चलते रहते हैं दोस्तों। यहाँ पर आप देखोगे हेल्थ केयर में भी बेचता है ये, और एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट्स भी बेचता है, और ब्यूटी। तो दोस्तों ये तीनों ऐसे प्रोडक्ट्स हैं। ब्यूटी अपने आप में बहुत बड़ी इंडस्ट्री है जो कभी बंद नहीं होने वाले, और एग्रीकल्चर भी अपने आप में कृषि बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, और उसके अलावा आपको बता दूं हेल्थ केयर भी अपने आप में एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है। तो यहाँ पर मैंने आपको एक चीज़ नहीं बता पाया था जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ये जो आप यहाँ पर देख पा रहे हो स्क्रीन पे साइड में ADD-SHOP E-RETAIL Ltd world's greatest opportunity, मैं एक बार आपको इसको मार्क करके बताता हूँ। तो देखो यहाँ पर आप देखोगे एक बार, इस कंपनी का ये ऐप है, ये वाला जो है, ठीक है। आप इसको प्ले स्टोर से, ठीक है, या गूगल प्ले से, ठीक है, वहाँ से भी जाके डाउनलोड कर सकते हो और ऑनलाइन भी मंगा सकते हो ये सारी चीज़ें। तो कंपनी अपने आप को अपने बिजनेस को ग्रो कर रही है और अकॉर्डिंग टू ट्रेंड जिस तरीके से ऑनलाइन सारी चीज़ें हो गई हैं उसी प्रकार इसकी भी सारी चीज़ें ऑनलाइन हो गई हैं। तो कंपनी अपने बिजनेस को ऑनलाइन ग्रो कर रही है दोस्तों और बहुत अच्छा बिजनेस भी कर रही है। तो इस तरीके से दोस्तों कंपनी के प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जो कभी बंद नहीं होने वाले हैं। और ऊपर से कंपनी के फंडामेंटल आप देखोगे यहाँ पे एक तो बहुत ही छोटी कंपनी अभी 304 करोड़ का है, तो यही वो कंपनी है जिसमें पोटेंशियल है हजारों लाखों परसेंट का रिटर्न देने का। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो केवल 78% इसकी 78 रुपये प्राइस है इसकी, लेकिन इंट्रांसिक वैल्यू एक सौ इक्यासी रुपये। तो इस तरीके से दो सौ रुपये का शेयर आपको सत्तर अस्सी रुपये में मिल रहा है। स्टॉक का पी बहुत कम है, अच्छी बात है, चौदह है, आर ओ सी सड़सठ परसेंट का है, आर ओ ई चौंसठ परसेंट का है। कंपनी के पास डेट भी नहीं है, three point three zero crore का डेट है और कंपनी के पास रिजर्व काफ़ी अच्छा है बीस करोड़ का। तो कंपनी डेट फ्री है, करंट लाइबिलिटी बहुत कम है, करंट एसेट्स बहुत ज़्यादा हैं, जो कि एसेट्स ज़्यादा ही होने चाहिए किसी भी कंपनी पर, एसेट्स ज़्यादा होने चाहिए, लाइबिलिटी कम होनी चाहिए, जो कि है। रिटर्न ऑन एसेट्स काफ़ी अच्छा है, कंपनी के पास जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है वो भी काफ़ी अच्छी है। तो इस तरीके से तो बहुत ही कंपनी स्ट्रॉन्ग बिजनेस कर रही है और स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल है दोस्तों। कंपनी को अभी आई हुई ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, एस्टेब्लिश्ड इन 2015 में ही कंपनी एस्टेब्लिश्ड हुई थी और काफ़ी अच्छा खासा बिजनेस कर रही है और अच्छा खासा रिटर्न भी निकाल कर दे रखी है कंपनी ने। तो यहाँ पर दोस्तों हम इसका एक बार रिटर्न का प्रोफाइल देखते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे छोटी सी टाइम में कंपनी ने काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल कर दिया है। यहाँ पर मैं मैक्सिमम मैक्सिमम चार्ट ओपन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ देखोगे 2018 सितंबर 2018 से अब तक 1000% का प्रॉफिट निकाल कर दे दिया है और अभी भी शेयर ओवर वैल्यूड नहीं है। तो इस शेयर को आप इग्नोर मत करना, इग्नोर मत करना, अपने रडार पर रखिए और हो सके तो अपने पोर्टफोलियो में रखो तो वो बेटर होगा। रडार पर रखने से पैसा नहीं बनेगा। स्मॉल कैप पेनी शेयर ढूंढिए, स्ट्रॉन्ग शेयर मिल जाता है और आपके पास पेशेंस है तो आप काफ़ी अच्छा खासा पैसा बनाकर निकल सकते हो शेयर मार्केट से, काफ़ी अच्छा खासा पैसा बना सकते हो। सो जिन लोगों के पास ये शेयर है दोस्तों, आप बहुत लकी हो, आपने सही टाइम पर बाय किया था। आप इस शेयर को बेचने की कोशिश मत करना। जो लोग बाय करने की सोच रहे हैं वो यहाँ पर बाय करके चल सकते हैं। बहुत ही स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग शेयर है, सस्ते प्राइस पर मिल रहा है, डिस्काउंटेड लेवल पर मिल रहा है। सो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, कमेंट्स करके बताइएगा किसके पास कितने शेयर हैं और बेल आइकन को भी प्रेस कर लिया करो दोस्तों। आपके एक कमेंट्स के हमें मोटिवेशन मिलता है, इसलिए कमेंट्स करके सब्सक्राइब भी कर लिया करो। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों एंड सब्सक्राइब नाउ.